हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बहुत ही क्रूशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने जा रहा हूं, जिसका इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा, स्पेशली अगर आप ऑप्शंस ट्रेडिंग करते हैं तो। यहाँ पर मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं option chain के बेसिस पे। याद रखिए, यहाँ पे जो भी हम आइडेंटिफाई करेंगे option chain के बेसिस पे कैसे आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कहाँ पे long buildup हो रहा, कहाँ पे आपका long unwinding हो रहा, कहाँ पे आपका short build up हो रहा और कहाँ पे आपका short covering हो रहा। इन चारों चीज़ के बारे में आपने पहले जरूर सुना होगा, शायद आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन ना हो, लेकिन मैं आपको इस वीडियो में इन सब को डिटेल से बताने जा रहा हूं कि इसको आप option chain पे कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इसको आइडेंटिफाई करना बहुत ज़रूरी है। इसको आइडेंटिफाई किए बिना अगर आप ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हैं तो आप अपने ऑप्शंस ट्रेड को प्रॉफिटेबल नहीं बना सकते हैं। थोड़ा बहुत एक दो तुक्का में प्रॉफिटेबल बन सकता है, लेकिन रेगुलर बेसिस पे आप प्रॉफिटेबल नहीं बना सकते हैं। अगर आप रेगुलर बेसिस पे अपने ऑप्शंस ट्रेड को प्रॉफिटेबल बनाना चाहते हैं तो इन चारों के बारे में इंफॉर्मेशन होना बहुत जरूरी है। यहाँ पे आपको छोटा सा ओवरव्यू दे देता हूँ। long buildup का मतलब क्या होता है कि बायर्स मार्केट में एंट्री करते हैं। long unwinding का मतलब क्या होता है, बायर्स मार्केट से एग्जिट करते हैं। short buildup का मतलब सेलर्स मार्केट में एंट्री कर रहे हैं। short covering का मतलब सेलर्स मार्केट से एग्जिट करें। तो चलिए option chain पे चलते हैं और इन चारों कॉन्सेप्ट को और डिटेल समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे हम option chain पे आ गए और option chain में यहाँ पे आपको इधर पुट साइड दिख रहा होगा और इधर आपको कॉल साइड दिख रहा है। तो यहाँ पे हमें किस चीज़ के ऊपर फोकस करना और कैसे हम उन सारे कॉन्सेप्ट को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, उससे पहले यहाँ पे आपको दो चीज़ समझना होगा। यहाँ पे हम दो चीज़ के ऊपर फोकस करेंगे। सबसे पहले आपका एलटीपी, जिसको हम लोग प्राइस भी बोल सकते हैं, इस पे फोकस करना पड़ेगा। उसके बाद आपको ओआई चेंज, इन्हीं दो सेक्शन पे आपको फोकस करना है, पुट साइड की तरफ और कॉल साइड की तरफ भी आपको यही ओआई परसेंटेज चेंज जो दिख रहा है इस पे फोकस करना है। इसके साथ साथ आपको एलटीपी जो दिख रहा है इस पे फोकस करना है और इसी के बेसिस पे हम फाइंड कर सकते हैं कब आपका long unwinding हो रहा है, कब आपका short buildup हो रहा है, short covering हो रहा है। ये सारा कुछ आप यहाँ पे आसानी से फाइंड कर सकते हैं। चलिए एक एक करके यहाँ पे हम इन सबको फाइंड करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम पुट साइड की तरफ शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले एक और चीज़ आपको समझना जरूरी है। सबसे पहले यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा, प्राइस जब भी आपका ऊपर जाता है तो यहाँ पे हमें क्या देखने को मिलता है, यहाँ पे हमें बाइंग देखने को मिलता है। कहीं भी किसी का भी प्राइस ऊपर जा रहा वहाँ पे बाइंग हो रहा है। अगर प्राइस नीचे जाता है मतलब है कि यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है, सेलिंग देखने को मिल रहा है। प्राइस ऊपर जा रहा है, बाइंग होगा तभी प्राइस ऊपर जाएगा, और प्राइस नीचे जा रहा मतलब सेलिंग होगा तभी प्राइस आपका नीचे जाएगा। तो यहाँ पे बाइंग सेलिंग किसी के द्वारा हो सकता है, लेकिन प्राइस ऊपर जा रहा मतलब बाइंग हो रहा, नीचे आ रहा सेलिंग जा रहा।
इसी के जैसा ओआई का भी है। ओआई अगर आपका ऊपर जा रहा है मतलब यहाँ पे ट्रेडर्स या लोग मार्केट में क्या कर रहे हैं, मार्केट में एंट्री कर रहे हैं। अगर ओआई आपका नीचे जा रहा मतलब लोग यहाँ से निकल रहे हैं, यहाँ पे एग्जिट हो रहा है, ट्रेडर्स एग्जिट कर रहे हैं या फिर लोग यहाँ से एग्जिट कर रहे हैं। ओआई ऊपर जा रहा है, एंट्री हो रहा, ओआई नीचे आ रहा, एग्जिट हो रहा। सिंपल प्राइस में भी प्राइस ऊपर जा रहा, बाइंग हो रहा, प्राइस नीचे आ रहा, सेलिंग जा हो रहा। तो ये कॉन्सेप्ट आपको ध्यान में रखना, इजी कॉन्सेप्ट है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, इसको आपको ध्यान में रखना और इसी के बेसिस पे हम वो सब कुछ फाइंड करेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम सबसे पहले शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम पुट साइड की तरफ किसको देखते हैं, एलटीपी को देखते हैं और ओआई परसेंटेज चेंज को देखते हैं। यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ। तो सबसे पहले देखिए ओआई चेंज पॉजिटिव है और इस पीरियड में क्या है, ये आपका निगेटिव है, मतलब प्राइस निगेटिव है। यहाँ पे क्या हो रहा है, सेलिंग हो रहा, लेकिन ओआई पॉजिटिव है, मतलब यहाँ पे एंट्री हो रहा। अब यहाँ पे किसका एंट्री हो रहा, सेलर्स का एंट्री हो रहा। क्लियर है कैसे आइडेंटिफाई किया, प्राइस नीचे जा रहा और लोग एंट्री कर रहे हैं, तो एक ही एंट्री कर सकते हैं, कौन, सेलर्स एंट्री कर रहे हैं। यहाँ पे हमने देख लिया कि यहाँ पे सेलर्स का एंट्री हो रहा है, मतलब यहाँ पे क्या हो रहा, मतलब यहाँ पे हो रहा short buildup हो रहा है। जब भी सेलर्स का एंट्री होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, short build up हो रहा। अब यहाँ पे देखिए इस सेक्शन में क्या हो रहा, इस सेक्शन में आपका जो ओआई चेंज है निगेटिव है। ओआई चेंज निगेटिव है मतलब यहाँ पे लोग क्या कर रहे हैं, लोग मार्केट से एग्जिट कर रहे हैं। और इसके साथ साथ जो एलटीपी है वो निगेटिव है। वो निगेटिव है मतलब क्या है कि यहाँ पे हमें सेलिंग देखने को मिल रहा, मतलब लोग सेल करके मार्केट से बाहर निकल रहे हैं। और सेल करके कौन मार्केट से बाहर निकल सकते हैं, जिन्होंने पहले बाई किया है वही सेल करके मार्केट से बाहर निकल सकते हैं। तो यहाँ पे जो लोग पहले बाई किए थे वो यहाँ पे निकल रहे हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं long unwinding, जिसको हम लोग शॉर्ट में एल यू लिख देते हैं। और यहाँ पे short build up हो रहा है जिसको हम लोग शॉर्ट में एस बी लिख देते हैं। यहाँ पे क्लियर समझ में आ गया। यहाँ पे आपको क्या हो रहा है, long unwinding, ऊपर में short build up. अब दोनों का क्या मतलब है, short build up का मतलब है कि यहाँ पे सेलर्स मार्केट में एंट्री कर रहे हैं। अब पुट साइड की तरफ अगर सेलर्स मार्केट में एंट्री कर रहे हैं तो इनका क्या भी होता, पुट सेलर्स का भी होता है पॉजिटिव, मतलब उनका भी होता है कि मार्केट ऊपर जाएगा। तो यहाँ से मार्केट का सेंटीमेंट क्या आइडिया मिल रहा है कि मार्केट का सेंटीमेंट हमें पॉजिटिव साइड की तरफ दिख रहा है, मतलब इन सबको लग रहा है कि यहाँ से मार्केट आपका अप साइड की तरफ जाएगा। तो यहाँ पे हम सेम कॉन्सेप्ट को अब यहाँ पे हम कॉल साइड की तरफ भी समझने की कोशिश करते हैं। तो कॉल साइड की तरफ हम किस पे फोकस करेंगे, यहाँ पे हम फोकस करेंगे एलटीपी पे। तो सबसे पहले ओआई चेंज देख सकते हैं, इस पार्टिकुलर सेक्शन में क्या है, निगेटिव है ओआई चेंज, और इस पार्टिकुलर सेक्शन में अगर हम एलटीपी को देखें तो यहाँ पे आपको ये पॉजिटिव देखने को मिलेगा। तो एलटीपी पॉजिटिव है मतलब यहाँ पे क्या हो रहा, मतलब यहाँ पे हमें बाइंग देखने को मिल रहा है, ठीक है। उसके साथ साथ ओआई चेंज निगेटिव है, मतलब यहाँ पे एग्जिट लोग कर रहे हैं, मतलब बाई करके लोग एग्जिट कर रहे हैं। और बाई करके कौन एग्जिट कर सकते हैं, जिन्होंने पहले सेल कर रखा होगा वही बाई करके एग्जिट कर रहे हैं, मतलब यहाँ पे सेलर्स मार्केट से एग्जिट कर रहे हैं। और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं short covering, यानी ये हो गया एस से short covering, यानी यहाँ पे हमने short covering को समझ लिया। अब short covering हमें क्या बता रहा है कि यहाँ पे सेलर्स मार्केट से एग्जिट कर रहे हैं, मतलब कॉल सेलर्स का क्या भी होता है, कॉल सेलर्स का भी होता है कि मार्केट नीचे जाएगा। अब वो यहाँ पे एग्जिट कर रहे हैं, मतलब उनको अब भरोसा नहीं है कि मार्केट यहाँ पे नीचे जाएगा, उनको क्या लग रहा है कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा, इसलिए वो यहाँ से एग्जिट कर रहे हैं। मतलब ये भी हमें क्या इंडिकेट करे कि मार्केट यहाँ से अप साइड की तरफ जा सकता है। तो यहाँ पे हमने short covering को भी आइडेंटिफाई कर लिया और मार्केट के डायरेक्शन को भी आइडेंटिफाई कर लिया। यहाँ से भी पता चल रहा है कि मार्केट ऊपर जाएगा और यहाँ से भी मार्केट आपका अप साइड की तरफ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए प्राइस आपका पॉजिटिव ही है, मतलब यहाँ पे स्टिल अभी भी क्या हो रहा है, अभी भी यहाँ पे हमें बाइंग ही देखने को मिल रहा है, मतलब बायर से यहाँ पे हावी है। उसके बाद इस पार्टिकुलर सेक्शन में आपका क्या है, ओआई चेंज पॉजिटिव है, मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे एंट्री हो रहा है। अब एंट्री किनका हो रहा है, कॉल बायर का एंट्री हो रहा, मतलब लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, कॉल बाई कर रहे हैं। अब जो लोग कॉल बाई कर रहे हैं उनका क्या भी होता, उनका पॉजिटिव भी होता, वो सोचते हैं कि मार्केट का प्राइस यहाँ से अप साइड की तरफ जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे आपका long buildup हो रहा है, जिसको हम लोग शॉर्ट में एलबी लिख देते हैं। यानी हमने क्या बता दिया, हमने चारों कॉन्सेप्ट को आपको इंट्रोड्यूस कर दिया। सबसे पहले इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ। long buildup का मतलब क्या है कि यहाँ पे लोग कॉल बाई कर रहे हैं और कॉल बाई कर रहे हैं, उनका व्यू क्या होता है, मार्केट आपका अपसाइड की तरफ जाएगा। तो यहाँ पे हम जो भी कुछ देख रहे हैं सबका व्यू क्या है, सबका व्यू पॉजिटिव है। अब ये सब होने के बावजूद भी जरूरी नहीं है कि मार्केट आपका कल ऊपर ही खुले, कोई न्यूज आ गया, कोई इवेंट आ गया, उसके बाद मार्केट आपका नीचे भी खुल सकता है। लेकिन अगर नॉर्मल मार्केट रहा तो बहुत हद तक चांसेस रहता है कि मार्केट आपका अपसाइड की तरफ ही जो अपना जर्नी है वो कंटिन्यू रखेगा। तो यहाँ पे मैंने आपको क्या क्या बता दिया, कैसे हमने short buildup को आइडेंटिफाई किया, क्लियर, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, काफी सिंपल तरीके से बताया, इससे सिंपल हो नहीं सकता। long unwinding को कैसे आइडेंटिफाई किया, उसके साथ साथ short covering को कैसे आइडेंटिफाई किया, क्लियर, और long buildup को कैसे आइडेंटिफाई किया, क्लियर। यानी जो चारों कॉन्सेप्ट मैंने बताया था आसानी से मैंने option chain के बेसिस पे आपको समझा दिया। उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा और ये बहुत जरूरी कॉन्सेप्ट है और बहुत क्रूशियल कॉन्सेप्ट है जिसको मैक्सिमम लोग इग्नोर कर देते हैं, लेकिन आपको इग्नोर नहीं करना है। और उसी के लिए हम है कि जो लोग इग्नोर कर देते हैं वो इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाएं ताकि आप अपने ट्रेड को प्रॉफिटेबल बना सके। बस एक ही रिक्वेस्ट है कि इस तरह के इन्फॉर्मेशन लाने के लिए थोड़ा सा मेहनत करना पड़ता है, बस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज करते रहिए ताकि हम इस तरह के और भी कंटेंट आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।